Resistor Organization of 80286 Segment and Status Resistors सबसे पहले हम Segment Resistors की बात करेंगे Segment Resistors ये भी 16 bit के होते हैं 0 to 15 Segment Resistors जो की होते हैं CS, DS, SS और ES इनके बारे में हम discuss करेंगे सबसे पहले है CS CS resistor जिसे की code segment resistor बोला जाता है सबसे पहले हम इसका introduction करेंगे कि यह क्या होता है code segment resistor इसका use memory location को address करने के लिए किया जाता है वो memory जो instruction है जो location है जहां पर program जिसको execute करना है वो store होता है यह code segment resistor होता है next है DS जो की show करता है data segment resistor को जैसे code segment होता है execution को जो execute करना होता है program उसे show करता है वैसे ही data segment resistor होता है data segment resistor जो की data segment को show करता है कि जहां पर जिस location पर memory के data पड़ा हुआ है वो show करेगा data segment resistor और इसमें एक extra segment भी होता है जो कि refer करता है segment को जहने कि कोई ओडाटा segment को refer करता है किसी memory की कोई ओडाटा को और extra segment भी data को ही contain करता है next है SS जो कि होगा stack segment देखिए stack segment क्या करता है stack segment जिसका use stack को addressing करने के लिए किया जाता है memory जिसमें stack data store होता है CPU यूज करता है stack को temporary storage के लिए जो important data होता है उस पर temporary storage के लिए CPU stack का use करता है जिसमें जो content होता है CPU resistors का वो stack में डाल दिया जाता है और stack क्या करता है grow करता है down wise push instruction क्योंकि data push होता है stack memory location में और decrement address पे और उसके बाद उसे pop instruction से साय data को जब भी उसका जो भी अपने main task को छोड़गी जब दूसरी execution करेगा जब वो खतम हो जाती है तो pop instruction से वो फिर से CPU stack से अपने data को निकाल लेता है और उसका execute करना start कर देता है नेक्स्ट है extra segment resistors एक्स्ट्र सेग्मेंट रिजिस्टर का यूज भी रेफ़र करने जो segment होता है उसे रेफ़र करने के लिए किया जाता है इसमें भी data होता है जो segment memory जो होती है उस data को शो करता है किसी पर्टिकल मेंब्री लोकेशन पर नेक्स्ट है जैसे कि मैंने कहा था इसमें data segment में एक्स्ट्र सेग्मेंट होता है यह उसका एक्स्ट्र सेग्मेंट होता है नेक्स्ट है हमारे status resistors status resistor भी 0-16 के होंगे देखिए इसमें क्या होगा सबसे पहले जो कि status word को शो करेगा जो भी status हो गए सारे जो प्रोग्राम के जो फ्लैग के जो भी status हो वह status words में शो किये जाएंगे और next है instruction pointer instruction pointer का यूज भी वैसे तो offset containing के लिए ही किया जाता है जैसे कि index resistors होते हैं pointer resistors वो होते हैं यह देखिए जो यह जो resistor है instruction pointer instruction को point out करती है कि offset को शो करती है जो instruction होगी उसे point out कर गए कि कौन सी address पे physical address के साथ कहां पी data पढ़ा है यह हमारे status resistor show करते हैं thank you thank you for watching this video आप और वीडियो के लिए हमारे चैनल learn and grow पे subscribe कर सकते हैं thank you